गरीब लकड़हारा जंगल के करीब रहता था, वो रोज़ जंगल जाता, लकड़ियाँ काटता और उसे शहर जाके बेच देता था। एक दिन खजाने की तलाश ये खड्डा खोदने लगा। अचानक उसे एक बहुत बड़ी देग नजर आई। वो इस देग को देखकर बहुत खुश हुआ, पर वो देग खाली थी। फिर वो उसे घर ले गया। उसने कुछ चावल इस देग के अंदर डाले। कुछ देर के बाद इससे बहुत सारे चावल निकले। वो इतने चावल देख के हैरान हो गया। फिर इसने तसल्ली के लिए एक फल डाला। फिर थोड़ी देर के अंदर ही फलों का ढेर लग गया। फिर उसे पता चला कि ये जादू की देग है। वो इस देग से सोने के सके वगैरह निकाल कर उन्हें बेचता रहा और अलदार हो गया। अलदार होने के बाद वो दूसरे गरीबों की ज़रूरत भी पूरी करता था। जादुई देग की कहानी हर जगह फैल गई। इस गांव के बादशाह के पास भी इस जादुई देग की खबर पहुंची। बादशाह ने सिपाहियों से कहा, लकड़हारे और उसकी देग को दरबार लाया जाए। लकड़हारे को पकड़कर सिपाही दरबार ले आए। बादशाह बहुत लालची था। लकड़हारे से बादशाह ने वो देग ले ली और देग देखने लगा। अचानक देग के अंदर गिर गया। अब जादुई देग की वजह से बहुत सारे बादशाह निकल आए। एक असली बादशाह था, बाकी जादुई थे। वो सब देग के हुसूल और लालच की वजह से एक दूसरे से लड़ने लगे। यूं सबने एक दूसरे को जादुई देग के लालच कत्ल कर दिया। यूं लालच की वजह से असल बादशाह खुद भी जिंदा ना रहा। लकड़हारे ने अपनी जादुई देग उठाई और उसे लेकर अपने घर चला गया।
प्यारे बच्चों, लालच करना बुरी बात होती है। अगर किसी के पास आपसे ज़्यादा अच्छी चीज़ है तो आप इससे हसद ना करें, बल्कि जो कुछ आपके पास है इस पर शुक्र अदा करें।